दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gazab Samachar में। दोस्तों जिस तरीके से Paras Chhabra Bigg Boss के शो में आकर अपनी एक्स गर्लफ्रेंड्स की बुराइयां करता है, जिस तरीके से वो उन पर इल्ज़ाम लगाता है, वो सही लगते हैं या फिर गलत, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय ज़रूर दें। दरअसल हम आपको बता दें कि लाइव फीड में देखने को मिल रहा है कि एक बार फिर से Paras जो है आकांक्षा पुरी जो उनकी एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं, इसका मुद्दा Bigg Boss सीजन तेरह में भी उठा था, उस पर एक बार फिर से इल्ज़ाम लगाते हुए नजर आ रहे हैं। और इस दौरान यहाँ rahul vaidya और जैस्मिन भसीन उसकी बातों से बिल्कुल भी सहमत नहीं है। वो कहते हुए नजर आ रहे हैं कि हम जो है आकांक्षा पुरी को कई सालों से जानते हैं, वो हमारी अच्छी दोस्त है, वो ऐसा नहीं है। जी हाँ, इस तरीके से हम आपको बता दें कि यहाँ Paras Chhabra कह रहे हैं कि आकांक्षा जो है मेरे साथ ज़बरदस्ती में रिलेशन बनाने की कोशिश कर रही थी, ज़बरदस्ती में मेरे साथ रहना चाहती थी, या यूँ कहें कि वो मेरे से शादी करना चाहती थी। इस पर हम आपको बता दें कि यहाँ rahul vaidya और जैस्मिन भसीन दोनों ही आकांक्षा के दोस्त हैं। जैस्मिन भसीन कहती हुई नजर आ रही है कि दस से बारह साल हो गए हैं मुझे आकांक्षा के साथ में, वो बहुत अच्छी लड़की है, जिस तरीके से तू बता रहा है वो उस तरीके की तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फिर भी तू बता रहा है तो चल मान लेते हैं कि वो ऐसी है। जी हम आपको बता दें कि इसके बाद rahul vaidya भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मेरी भी आकांक्षा अच्छी दोस्त है और वो जिस तरीके से तू उसे रिप्रेजेंट कर रहा है, जिस तरीके से तू उसके बारे में बातें बता रहा है, उसे मैंने अपने साथ ऐसा कभी भी नहीं देखा है। वो मेरे साथ हमेशा ही अच्छे से बात करती है और मुझे वो बहुत अच्छी लगती है। जी हाँ, तो इस तरीके से यहाँ जैस्मिन भसीन और rahul vaidya ने कहीं ना कहीं Paras Chhabra की पोल खोल दी है कि वो खामखा ही लड़कियों पर इल्ज़ाम लगाता है। तो दोस्तों इस पर आपकी क्या है राय, आपके क्या है विचार, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय ज़रूर दें। साथ ही अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।